अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे अगर आपके ऊपर हुरूफ लगा है तो कैसे आप चेक कर सकते हो, और ये भी बताएंगे कि हुरूफ किस वजह से लगता है। दोस्तों हम आपको बता दें कि जब भी आप अपने देश से सऊदी अरब जाते हो, जैसे कि अगर आप इंडियन हो, सऊदी अरब गए हो और अपने कपिल के पास में काम कर रहे हो, कुछ टाइम हो चुका है, एक दो चार छः महीने आपका इकामा बन चुका है, सब कुछ हो चुका है, लेकिन फिर भी आपका जो कपिल हो परेशान करता है या आपको सैलरी टाइम पर नहीं देता है या किसी भी वजह से लड़ाई झगड़े की वजह से आप अपने कपिल से भागकर दूसरे कपिल के पास में जाकर काम करते हो, तो वहाँ पर इन्हास का केस लग जाता है। मतलब यही है कि भागने का केस लग जाता है, इसका मतलब यही है। और आपका कपिल जो केस है वो लगाता है और मकतब में यही बोलता है कि ये आदमी अब हमारे पास नहीं है, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। वहाँ पर डेट सब कुछ दर्ज कर दिया जाता है, उसके बाद में उसकी जिम्मेदारी खत्म हो जाती है, तो वहाँ पर उसके बाद में आपके ऊपर हुरूफ का केस लग जाता है। दोस्तों हुरूफ का जो केस है वो हटता भी है, लेकिन हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे किस तरह से आप हुरूफ को चेक कर सकते हो। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलते रहें। और इसके बारे में अगर और भी जानकारी चाहिए कुछ भी, तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट कर सकते हो।
दोस्तों आपके ऊपर हुरूफ लगा है या नहीं लगा है, अगर आप इसको चेक करना चाहते हो तो सबसे ज़रूरी बात आपको ध्यान रखना है, आप सबसे पहले गूगल पर जाएं और वहां पर E M O I dot G O V dot S C की वेबसाइट पर जाएं और वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा कुछ इसी तरह से जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हो। लेकिन हम आपको बता दें कि अगर आपको यह वेबसाइट नहीं मिल रही है गूगल के माध्यम से, तो हम आपको इसकी डायरेक्ट लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दें कि यहाँ पर आपको इंग्लिश कैसे करना है और क्या-क्या भरना है। दोस्तों इसके लिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पर देख लीजिए इस तरह से आया है। हम यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और ट्रांसलेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अरबिक लिखा हुआ है और साइड में अंग्रेजी या हिंदी जो भी आप चाहते हो उसमें चेंज कर सकते हो कुछ इस तरह से। जैसे कि थ्री डॉट पर यहाँ पर क्लिक करोगे और मोर लैंग्वेज पर क्लिक करोगे, फिर यहाँ पर जो भी भाषा चाहिए वो आप क्लिक कर सकते हो। जैसे ही यहाँ पर इंग्लिश आ गया कुछ सर्च करके कुछ टाइम बाद में, तो यहाँ पर देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है query about an expertise employee. तो इसका मतलब यही है कि यहाँ पर जो चेकिंग है वो पूरी तरह से आपकी आईडी की और आपकी की जाएगी आपके रेजिडेंस नंबर के तहत और आपके पासपोर्ट और बॉर्डर नंबर के तहत। बॉर्डर नंबर आपके वीजा में मिल जाएगा, इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर सबसे पहला जो है वो बॉर्डर नंबर ही है, उसके बाद में रेजिडेंस नंबर, पासपोर्ट नंबर, फिर आपकी आती है नेशनलिटी, मतलब किस देश से हो, इसको भी आपको सेलेक्ट करना होगा। देख लीजिए बहुत सारे देश हैं, आपका भी देश इसी के अंदर है। तो यहाँ पर आपका जो भी देश है उस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर आगे का प्रोसेस आप करेंगे। नीचे जो कैप्चा है टू four six two four two, इसको भी आपको भरना होगा। आपके वहाँ पर कुछ दूसरा हो सकता है, इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो सब कुछ भरने के बाद में आपके सामने आ जाएगा पूरी तरह से जो फॉर्म है वो दिखेगा और आपको पता चल जाएगा। अगर नहीं मालूम होता है तो आप हमसे भी संपर्क कर सकते हो, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे आपके ऊपर हुरूफ लगा है या नहीं लगा है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।